हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करूंगा आप सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं white tone cream के बारे में। ये क्रीम को अभी इंडिया में बहुत लोग यूज़ करते हैं, खास करके लड़कियां ये क्रीम को बहुत ज़्यादा यूज़ करती हैं अपने चेहरे को गोरा बनाने के लिए। तो इस वीडियो में हम जानेंगे white tone cream के बारे में कि ये क्रीम कितना अच्छा है यूज़ करना, क्या ये क्रीम सही है आपके चेहरे के लिए, कितना सही है ये क्रीम का यूज़ करना आपके स्किन के लिए, क्या हम ये क्रीम को डेली यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा कौन-कौन यूज़ कर सकते हैं ये क्रीम को, पूरा डिटेल में आइए मैं आप लोग को बताता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको प्राइस बता देता हूँ। ये क्रीम का प्राइस आपको डेढ़ सौ इंडियन रुपीज़ में मिल जाता है, पचास ग्राम का पैक। ये आप कोई भी मेडिकल स्टोर में ले सकते हैं, कुछ कॉस्मेटिक दुकान में भी ये अवेलेबल होता है। इसके अलावा आप इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं, अमेजन, फ्लिपकार्ट, यहाँ से भी आप ले सकते हो। यहाँ पे मैं एक चीज़ सजेस्ट करूँगा आप लोगों को, कभी भी कोई भी क्रीम मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं ना, तो आप डॉक्टर से या फिर मेडिकल वाले से इसके बारे में ज़रूर एडवाइस लीजिए, उसके बाद ही आप यूज़ करिए। आप लोगों को कई दवाओं के, कई क्रीम्स के बारे में यूट्यूब में, गूगल में इंफॉर्मेशन मिल जाता है, लेकिन वो सिर्फ आपको उसका ओवरव्यू बताते हैं, आपका सिचुएशन क्या है, आप किस कंडीशन में यूज़ कर रहे हैं, ये सब चीज़ को वही समझ सकता है जो आपको सामने से देख रहा हो। तो आप जब भी यूज़ करें, डॉक्टर या फिर मेडिकल वाले से जहाँ से ख़रीद रहे हैं उन्हें आप पहले बताइए अगर आपको कोई प्रॉब्लम है या फिर कौन से पर्पज़ से आप यूज़ करने वाले हो, उसके बाद वो जिस हिसाब से बताते हैं आप उसको यूज़ कर सकते हो। अगर हम बात करें मेडिसिन कंपोजिशन की, बहुत सारे मेडिसिन का कंपोजिशन इसमें शामिल है, आप एक एक करके देख सकते हो। दोस्तों ये क्रीम को डेली आप लोग यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एज़ कंपेयर टू पेंड्रम, बेटनोवेट सी, वो सारे क्रीम से ये क्रीम कम हार्ड है। ये आपका रेडियंस एंड ग्लो, ये दोनों ही चीज़ों को अच्छा मेंटेन करता है। इसके अलावा अगर आपका फेस का स्किन ख़राब हो रहा है या फिर ख़राब दिखता है तो आप देखेंगे कि ये क्रीम के यूज़ करने के बाद उसमें ग्लो आ रहा है। भले ही ये धीरे-धीरे काम करे बट ये काम अच्छा करता है। आपके चेहरे में जो भी झुर्रियाँ वगैरह रहेंगी उसको धीरे-धीरे ये क्रीम जो है ख़त्म करता है। ये क्रीम वाइटनिंग का भी काम करता है, बट अगर हम कंपेयर करें फिर से पेंडम या फिर बेटनोवेट सी क्रीम से, तो उनके कंपैरिजन में ये आपका स्लो काम करता है। ये क्रीम को आप अपना डेली स्किन केयर के पर्पज़ से यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कंटिन्यू ये क्रीम को यूज़ करेंगे तो आपका जो फेस है उसका ग्लो अच्छा बना हुआ रहता है, वो ख़राब नहीं होता है। क्योंकि ये क्रीम स्मूथ एंड सॉफ्ट रखने के लिए जाना जाता है, तो जब आप यूज़ करेंगे ये क्रीम को अपने स्किन पे तो आप देखेंगे आपका स्किन काफ़ी अच्छा स्मूथ एंड सॉफ्ट है। अगर हम साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो ये क्रीम का ओवरडोज होने की वजह से आपके चेहरे में रैशेस आ सकते हैं, आपका स्किन का कलर लाल दिख सकता है। इसके अलावा आपको खुजली की प्रॉब्लम हो सकती है, छोटे छोटे पिंपल्स आ सकते हैं या फिर कोई भी एक्नी डिजीज़ हो सकता है। अमूमन बहुत ही कम लोगों में रेयर देखा जाता है ये side effects. अगर आप इसका यूज़ ज़्यादा करते हैं तभी आपको side effects मिलता है। तो इसका यूज़ आपको दिन में एक ही बार करना है। कोशिश करिए आप रात में यूज़ करिए, तुरंत लगा के आप धूप में ना जाएं। ऐसा करने से आपको साइड इफ़ेक्ट कम ही देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो औरत प्रेग्नेंट है या फिर छोटे बच्चे हैं, दूध पिलाती हैं या फिर एकदम ही छोटे बच्चे हैं, वो लोग ये क्रीम को यूज़ ना करें। यूज़ करने से पहले डॉक्टर का एडवाइस लें, उसके बाद ही यूज़ करें। उम्मीद करूंगा वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.